नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Prabha. मेरे चैनल recipes with Prabha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाते हैं भुट्टे। बहुत ही इजी तरीका है और नया तरीका है। आप इस तरीके से भुट्टे बना सकते हैं। तो चलिए हम रेसिपी शुरू करते हैं। हमने चार भुट्टे लिए हैं। इनका पहले हम हरा पार्ट निकाल के साइड में कर देते हैं। तो हमें इन्हें अच्छे से छील के साइड में कर देना है और इनके जो अंदर रेशे हैं उनको भी हमें साइड में ही रख देना है। तो हमने इनको अच्छे से छील के साइड में कर दिया है। तो भुट्टे हमारे बिल्कुल सॉफ्ट हैं, हार्ड भुट्टे नहीं हैं। ये देखिए, अभी हमें एक ब्रश से इनमें घी लगा देना है। आप चाहो तो बटर का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन हम इसमें घी लगा रहे हैं। तो अच्छे से इसमें घी की कोटिंग कर दीजिए ताकि भुट्टे जले ना। तो हमने इसमें पूरा घी लगा दिया है अच्छे से। अभी हम एक फॉइल पेपर लेते हैं और इसमें हम सिंगल ही रैप करेंगे। डबल रैप करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो इसीलिए हमें सिंगल ही रैप करना है। आप डबल करोगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा। तो हमें इसे दोनों तरफ से बंद कर देना है कुछ इस तरह से। ये देखिए, अभी दूसरा भुट्टा लें और उसमें भी इसी तरह से हम घी लगा देंगे। पहले आप बटर लगाओगे तो बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा, लेकिन मैं घी का ही इस्तेमाल करूँगी। तो अच्छे से हमें इसमें घी लगा देना है चारों तरफ ब्रश से। तो हमने इसमें घी लगा दिया है। अभी हम इसको भी सिंगल ही रैप करेंगे, डबल रैप नहीं करेंगे हम इसको। दोनों कोने बंद करके तो हमने इसको रैप कर दिया है। तो चारों को हम ऐसे रैप कर देंगे। देखिए, सिंगल ही किया है हमने। गैस की ओर चलते हैं। कढ़ाई रखी है हमने गैस पे, इसमें नमक डाल देते, एक पैकेट हमने नमक डाल दिया है। पहले इसको हम हीट होने के लिए छोड़ देंगे ताकि पंद्रह मिनट ही अच्छे से गर्म हो जाए। तो पंद्रह मिनट हम इसको हाई फ्लेम में गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। गर्म हो चुका है। अभी हम इसमें भुट्टे रखते हैं। तो पहले हम चारों भुट्टों को देख लेते हैं, आएंगे नहीं तो ये चार भुट्टे आराम से आ जाते हैं। लेकिन हम नमक कैसे डालें, तो एक भुट्टा हम साइड कर देते हैं और पहले इनके ऊपर हम नमक डाल देते हैं। तो अच्छे से हमें इसमें पहले नमक डाल देना है। नमक में गांठ भी बन जाती है, लेकिन उसको चलाते रहना है। ये देखिए, हमने बंद कर दिए हैं, चारों भुट्टे रख दिए हैं। अभी हमें इसे हाई फ्लेम में पंद्रह मिनट के लिए पहले बॉईल होने के लिए छोड़ देना है। पंद्रह मिनट हो जाए तो इसको पलटते रहना है। पंद्रह बीस मिनट के बाद आपको चटकने की आवाज़ आएगी भुट्टू में से, तो हर पाँच मिनट में आप इन भुट्टू को चिमटे से पलटते रहना। जहाँ जहाँ हीट लगेगी वहीं आपके भुट्टे चटकेंगे और बॉईल अच्छे से हो जाएंगे, बिल्कुल अच्छे से कच्चे नहीं रहेंगे। हर पाँच मिनट में इसको आप चेक करते रहना और इसको चिमटे से पलटते रहना है। तो फॉइल पेपर आपका फट सकता है क्योंकि हमने सिंगल ही को रैप किया है, डबल रैप नहीं किया है। ये देखिए, तो नमक का कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है, इसको आधे घंटे से ऊपर हो चुका है। तो पैंतीस मिनट हो चुके हैं। ये देखिए फॉइल पेपर भी हमारा फट चुका है और इसके अंदर नमक भी चला गया है। तो फॉइल पेपर चिमटे से फट चुका है ये। अभी हम इनको निकाल देते हैं, गर्म हो रखे हैं बहुत ज़्यादा। ये देखिए नमक भी गया है इनके अंदर, क्योंकि फॉइल पेपर फट जाता है ना, तो इसीलिए ये देखिए बिल्कुल बॉईल हो चुके हैं ये, अच्छे से चटके भी हैं, अच्छे से नहीं चटके हैं लेकिन आपको कहीं से भी ये कच्चे नज़र नहीं आएंगे। ये देखिए फॉइल पेपर भी हमारा जल चुका है ये। ये देखिए भुट्टे हमारे एकदम तैयार हैं, इनका नमक साइड कर दीजिए, आसान से इसे निकल जाता है ये। तो हमारे भुट्टे एकदम तैयार हो चुके हैं। ये देखिए चारों तरफ से बॉईल हो रखे हैं अच्छे से, बिल्कुल पके हुए हैं ये। तो आप इसमें काला नमक और कागजी नींबू लगा सकते हैं। तो खाइए, एंजॉय कीजिए और ये तरीका ज़रूर ट्राई करना। तो इसको पैंतीस मिनट लगता है बनने में, तो तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। बगल में बेल आइकन का बटन है, उसे ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो भुट्टू का स्वाद आपको बिल्कुल कोयले जैसा मिलेगा, जैसे चूल्हे में बनते हैं कोयले में वैसे ही। तो इसको ज़रूर ट्राई करना। ये देखिए, तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।